नमस्कार, अब हम लोग बात करेंगे Electrons के DISCOVERY के बारे में। Electrons की DISCOVERY शुरुआत होती है Cathode Rays के एक्सपेरिमेंट से। इसके लिए एक डिवाइस बनाई गई थी जिसका नाम था डिस्चार्ज ट्यूब। एक ट्यूब लाइक STRUCTURE थी जिसमें दो प्लेट लगाए गए, एक वैक्यूम पंप लगाया गया और यहां पर जो दो प्लेट्स लगाए गए थे उसके साथ हाई वोल्टेज की बैटरी लगाई गई थी। इस तरीके का एक्सपेरिमेंटल सेटअप बनाने की जरूरत क्यों पड़ी, इसके हिस्ट्री में जाने की जरूरत है। उस समय एक विश्वास था कि सॉलिड सब्सटेंसेस से होकर के इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन पॉसिबल हो सकता है, सॉलिड सब्सटेंसेस से होकर के इलेक्ट्रिसिटी गुजर सकती है, ऐसा लोगों ने करके देखा था। इसी तरीके से लिक्विड सब्सटेंसेस से होकर के इलेक्ट्रिसिटी गुजर सकती है, इसका भी एक्सपेरिमेंट हो चुका था। लिक्विड सब्सटेंसेस से इलेक्ट्रिसिटी गुजर सकती है, इसका एक्सपेरिमेंट कैसे हुआ उस चीज को मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। आपने देख रखा है ना, आपको पता है इस तरीके से इलेक्ट्रोलाइटिक जो वेसल होती हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स इसमें डाले जाते हैं और फैराडे ने दो इलेक्ट्रोड्स का इस्तेमाल किया और उन इलेक्ट्रोड्स का इस्तेमाल करने के साथ इनको इंटरकनेक्ट किया और यहां पर इसके भीतर जो इलेक्ट्रोलाइट्स भरे गए थे, इलेक्ट्रोलाइट्स और दो प्लेट्स के बीच में गैप था। आप जानते हैं ना इसके भीतर क्या था, इस डिवाइस के भीतर ये दो प्लेट्स के बीच में गैप था, लेकिन इसके बावजूद इसके भीतर से इलेक्ट्रिसिटी पास कर जाती है, यानी यहां जो लिक्विड होता है उससे होकर के इलेक्ट्रिसिटी गुजर जाती है। इस तरीके से एक बात स्पष्ट हो जाती है, सॉलिड और लिक्विड से होकर के इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन पॉसिबल है। तीसरा क्वेश्चन आता है, क्या गैसेस से होकर के इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकती है? क्या गैसेस से होकर के इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन पॉसिबल है? इसी बात को ध्यान में रखते हुए तीसरा जब एक्सपेरिमेंट किया गया तो उस समय जो आंसर आया, गैसेस से होकर के इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन पॉसिबल नहीं है, ऐसा साइंटिस्ट के पास आइडिया आया। उनको जो आंसर मिला उस समय वो इस बात को लेकर के था कि गैसेस से होकर के इलेक्ट्रिसिटी नहीं पास कर सकती है। लेकिन साइंस, साइंस के स्टूडेंट्स की इसीलिए वैल्यू बढ़ती है, उनकी इज्जत इसलिए होती है क्योंकि वो वहां काम करते हैं जहां कोई दूसरा काम नहीं कर सकता है। मेरे कहने का मतलब क्या है? मेरे कहने का मतलब यह है कि अब साइंटिस्ट लोगों ने यह सोचने की कोशिश किया गैसेस से होकर के इलेक्ट्रिसिटी क्यों कंडक्ट नहीं कर सकती है। और एक चीज ध्यान में रखिएगा, यहां पर जो भी बात हुई ना, अब आप सोचेंगे कि गैस को लेकर के जब एक्सपेरिमेंट होता है तो वहां पर क्यों फेल हो गए, और वही बात उस समय के साइंटिस्ट के दिमाग में आया। उन्हें यह बात पता चला, इस बात का आंसर मिला कि गैसेस में, गैसेस के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो पार्टिकल्स होते हैं गैसेस के, वो बहुत पास पास होते हैं। रूम की कंडीशंस में, जो आपके कमरे की जो कंडीशंस होती है ना, उसमें गैसेस के पार्टिकल्स बहुत रैंडमली और बहुत इस तरीके से पैक्ड होते हैं, इतने डेंसली पैक्ड होते हैं कि इनके बीच से होकर के इलेक्ट्रिसिटी गुजर नहीं पाएगी। इस बात को कहने का मतलब क्या है, थोड़ा सोचते चलिएगा, फिर मैं आपको बताऊंगा। और यहां पर अगर आपने बात समझ लिया तो आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री को समझ जाएंगे। आप जो मेटलिक कंडक्शन की प्रोसेस, आप ट्वेल्थ की फर्स्ट ट्वेल्थ का जो फर्स्ट और सेकंड यूनिट जो आप पढ़ेंगे उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो जो करंट के कॉन्सेप्ट्स हैं वो यहीं से समझ में आ जाते हैं। हिस्ट्री इसीलिए जरूरी है क्योंकि जो भी चैप्टर आप पढ़ते हैं, जो भी यूनिट आप पढ़ते हैं, उसमें एक चैलेंज होता है, उस चैलेंज में हमें आगे बढ़ना होता है। और मेरा विश्वास रखिएगा मेरी बात का, इस यूनिट में मैं एक से लेकर के जेड तक, ए से लेकर जो जेड तक है इस यूनिट का, उसमें पूरा का पूरा एक कनेक्शन, हिस्टोरिकल कनेक्शन बनाने की कोशिश करूंगा। मैं पूरी की पूरी आपको इंटरेस्ट बनाने की कोशिश करूंगा। तो यहां पर हुआ क्या था एक्चुअल में, जो उनको नेगेटिव जो रिस्पॉन्स मिले थे वो इसलिए मिले थे क्योंकि कमरे की कंडीशंस में पार्टिकल्स बहुत करीब करीब होते हैं। और आप जानते हैं ना, रूम की कंडीशंस में जो हम प्रेशर बताते हैं वो कितना बताते हैं, 760 mmHg बताते हैं। आपको पता ही है, हम रूम की कंडीशंस में जो प्रेशर की वैल्यू बताते हैं वो कितना बताते हैं, 760 mmHg। और इतना इतना डेंस पैक्ड जो एनवायरनमेंट होता है, अगर इतने डेंस पैक्ड एनवायरनमेंट में कोई Electron आगे अगर फ्लो करने की कोशिश करता है, कोई Electron अगर आगे फ्लो करने की कोशिश करेगा तो इन पार्टिकल से इतनी बार टकराएगा कि वो इसी में इधर उधर बिखर जाएगा। मेरी बात समझ रहे हैं? ये इधर उधर कहीं जाकर के बिखर जाएगा, किसी पार्टिकुलर डायरेक्शन में, किसी फिक्स डायरेक्शन में उसका फ्लो नहीं हो पाएगा। इस बात का मतलब क्या है? इस बात का मतलब यह है कि कमरे की कंडीशंस में आप कभी भी इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन्स आगे नहीं बढ़ सकता है। एक बात ध्यान से समझिएगा, मैं कई बार हिस्ट्री की बात करूंगा और आज की नॉलेज को उसके साथ मिक्स करूंगा। आज आप जानते हैं इलेक्ट्रॉन्स की फ्लो होने से इलेक्ट्रिसिटी गुजरती है, और अगर कमरे की कंडीशंस में इलेक्ट्रिसिटी नहीं पास कर रही है, जाहिर सी बात है इलेक्ट्रॉन्स गुजर नहीं रहे होंगे, अगर इलेक्ट्रॉन्स नहीं गुजर पा रहे हैं तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर पा रही है। बात समझ में आया? तो ये चीज हो गई। अब आप सोचेंगे कि इससे ज्यादा डेंस, गैसेस से ज्यादा डेंस तो गैसेस से ज्यादा डेंस तो सॉलिड सब्सटेंसेस होती हैं, लेकिन आपको यह भी पता है ना, सॉलिड सब्सटेंसेस में इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्शन का जो हम कॉन्सेप्ट लेते हैं वो अलग तरीके से लेते हैं। वहां पर आपको पता है कि वहां पर बहुत सारे एटम्स होते हैं, जो एटम्स होते हैं सॉलिड सब्सटेंसेस के। अब मैं इस चीज को जस्टिफाई कर रहा हूं कि ये ये यहां तो और ज्यादा डेंसली पैक्ड होते हैं पार्टिकल्स, लेकिन ये यहां जो बात होती है ना, वहां पर क्या होता है, हर मेटल का जो एटम होता है वो इलेक्ट्रॉन्स को इजीली रिलीज करता रहता है। तो वहां पर आसानी से आप आगे चल करके पढ़ेंगे Electron गैस मॉडल, वहां पर जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है ना, वहां पर किसी इंडिविजुअल Electron को भाग करके वहां तक जाने की जरूरत नहीं होती है। वहां पर क्या होता है, जैसे आप ओलंपिक में आपने मशाल को देखा होगा ना, ओलंपिक में जो मशाल होती है, जो मशाल जो लोग लेकर के चल रहे होते हैं, तो कोई पूरी जर्नी नहीं तय करता है। एक मशाल दूसरे को देता है, दूसरा मशाल तीसरे को मिलता है, तीसरा मशाल तीसरा पर्सन मश, मशाल को चौथे पर्सन को देता है। ऐसे ही कहानी यहां पर होती है। जो मेटल्स में इलेक्ट्रिसिटी का जो कंडक्शन होता है वो अलग तरीके से होता है। वहां पर क्या होता है, मेटल्स में जो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन होता है वो हर एटम वहां Electron का कंट्रीब्यूशन करता है, इसलिए वहां का जो कॉन्सेप्ट है वो टोटली डिफरेंट है। लिक्विड के भीतर जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है, अब आप कहेंगे लिक्विड तो और ज्यादा डेंस होता है गैस के कंपैरिजन में, लिक्विड तो ज्यादा डेंस होता है। तो लिक्विड में कैसे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर गया? तो वहां पर इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, आप जानते हैं ना, इस वेसल के भीतर आपने पढ़ा भी होगा ना, जब दो रॉड्स डाल दिए जाते हैं तो उसमें कैटायन और एनायन होता है। वो कैटायन और एनायन एक जगह से दूसरे जगह तक जाते रहते हैं, तो इस वजह से इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन होता है। बात समझ में आए? तो वहां जो इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्शन का जो कॉन्सेप्ट है वो अलग है। गैसेस के लिए जो बात होती है उसमें कॉन्सेप्ट टोटली अलग होता है। यही वजह है कि सॉलिड का कॉन्सेप्ट अलग है कंडक्शन का, लिक्विड से कंडक्शन का कॉन्सेप्ट अलग है। जब हम गैस की बात कर रहे हैं तो यहाँ कॉन्सेप्ट टोटली डिफरेंट है, और डिफरेंट ये है कि यहाँ एक इंडिविजुअल Electron को एक लेवल से दूसरे लेवल तक जाना होगा। गैस बहुत मुश्किल से अपने भीतर से Electron को गुजरने देंगे, बहुत मुश्किल से वहां Electron आगे बढ़ पाए। तो एक आपके दिमाग में एक दूसरा क्वेश्चन आ सकता है कि क्या अगर हम गैसेस को रेयर कर दें, गैसेस को रेयर कर दें, एक बार फिर से मैं कह रहा हूं ये बिगनर्स के लिए है लेक्चर है, उन बच्चों के लिए जो टेंथ से इलेवेंथ में पहली बार गए हुए हैं और उन्हें साइंस बिल्कुल नहीं समझ में आता और रटते हैं, तो मैं पहली बार उनको कॉन्सेप्ट बताने की कोशिश कर रहा हूं, बाद में चल करके मैं इसको शॉर्टकट कर दूंगा, लेकिन अभी आपको सीखना जरूरी है। तो जैसे उस समय क्या हुआ, गैसेस इतने डेंसली पैक्ड थे, बात समझें, तो कुछ साइंटिस्ट लोगों ने कहा क्या अगर हम गैसेस को रेयर कर दें, मान लीजिए यहां पर गैसेस को देखिए मैं यहां पर पार्टिकल्स को कम कर दे रहा हूं, तो कुछ साइंटिस्ट लोगों ने कहा क्या अगर गैसेस को रेयर कर दिया जाए तो क्या ये Electron आगे बढ़ सकता है, क्या ऐसा पॉसिबल है? और बाद में चलकर के बात पता चला कि हाँ, अगर आपने गैसेस को रेयर कर दिया तो ये बात बिल्कुल ठीक है कि इलेक्ट्रिसिटी आसानी से फिर गुजर सकती है, यानी ये जो Electron है आगे बढ़ जाएगा, ये Electron आगे बढ़ जाएगा और इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन एक गैस के एनवायरनमेंट से भी पॉसिबल हो जाएगा। सोचिए, अगर साइंटिस्ट ने हार मान लिया होता तो समय ही बात खत्म हो गई होती, लेकिन उस साइंटिस्ट ने जो काम किया ना, कितना बड़ा काम किया, आप इस बात का एहसास इस एलईडी की बल्ब से लगा सकते हैं। कितना बड़ा काम किया वो आप जब आप होटल्स के जो आप फ्लोरेसेंट बल्ब्स के नाम जो आप देखते हैं ना, नियॉन ट्यूब्स जो होती हैं, आपने होटल्स के नाम आपने देखा होगा बहुत सारे मूवीज में या बहुत सारे जब आप पिकनिक पे जब आप जाते हैं तो देखते हैं रंग बिरंगे जो होटल्स के नाम जो रात में चमकते हैं ना, वो इसी एक्सपेरिमेंट की वजह से पॉसिबल हो सका। आज दुनिया इतनी बेहतरीन है क्योंकि साइंटिस्ट ने कोशिश किया गैस के भीतर से इलेक्ट्रॉन्स के कंडक्शन को पॉसिबल करने को, और यही वजह था उस समय अगर साइंटिस्ट हार मान लिए होते तो शायद ये बात पॉसिबल नहीं हो पाती। तो क्या किया उन्होंने, कैसे पॉसिबल हुआ, उसके लिए एक स्पेशल डिवाइस का इस्तेमाल किया। उस डिवाइस का नाम क्या था? डिस्चार्ज ट्यूब। तो चलते हैं देखते हैं डिस्चार्ज ट्यूब के बारे में और हम देखने की समझने की कोशिश करेंगे डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट कैसे किया गया था। तो यहाँ पर हम डिस्चार्ज ट्यूब के एक मॉडल को बनाने की कोशिश करेंगे और वहां से अपनी बात को शुरू करेंगे। तो डिस्चार्ज ट्यूब एक स्पेशल वेसल थी जिसके भीतर एक वैक्यूम पंप का इस्तेमाल किया गया, एक वैक्यूम पंप का इस्तेमाल किया गया। यहां पर देखिए ये था वैक्यूम पंप जिससे प्रेशर को कम किया जा सकता था। इतना ही नहीं, इसको कनेक्ट किया गया दो प्लेट से। यहां पर दो प्लेट्स लगाई गई, एक नेगेटिव प्लेट था, एक पॉजिटिव प्लेट था, और इसको बाहरी सोर्स से जोड़ा गया बैटरी से। बैटरी से क्यों जोड़ा गया, इसका क्या इंपॉर्टेंस था, उन सारी चीजों पर अभी मैं आपको बताऊंगा। और यहां पर आप देखें इसमें बैटरी से जोड़ा गया, बैटरी का नेगेटिव प्लेट यहां पर देखिए, बैटरी का नेगेटिव सोर्स यहां लगाया गया, पॉजिटिव सोर्स यहां लगाया गया। यहां बहुत हाई वोल्टेज की बैटरी लगाई गई, वो वैल्यू थी 10,000 से लेकर 20,000 तक, 20,000 वोल्ट तक वो वैल्यू थी। इतने हाई वोल्टेज की बैटरी लगाई गई थी। इतना ही नहीं, यहां पर वैक्यूम पंप लगाया गया था जहां से प्रेशर को कम किया जा सकता था। तो उस समय साइंटिस्ट ने बहुत सारे ऐसे काम किए कि जिसकी मदद से एक्सपेरिमेंट को कर पाना पॉसिबल हो सका। अब सवाल यही था कि वैक्यूम पंप से जो वैक्यूम क्रिएट किया गया कितना क्रिएट किया गया। आप सोच करके हैरान रहेंगे, जो कमरे की प्रेशर होती है, जो 760 mmHg होती है, वो रिड्यूस करके 10 to the power minus two से लेकर 10 to the power minus three mmHg का प्रेशर वहां पर अप्लाई किया गया। तो उस समय जिस साइंटिस्ट ने यह काम किया, उसने जो प्रेशर वहां पर अप्लाई किया वो 760 mmHg, जो हमारे रूम का जो जो हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है उसको उसने रिड्यूस किया 10 to the power minus two mmHg तक उसने प्रेशर को रिड्यूस किया। इससे हुआ क्या, जो डिस्चार्ज ट्यूब के भीतर गैस भरी गई थी, जो डिस्चार्ज ट्यूब के भीतर जो गैस था बहुत रेयर हो गया था। और आपके दिमाग में यह भी क्वेश्चन आ सकता है, रेयर क्यों किया, टोटली एयर को रेयर क्यों किया? अगर वो चाहते टोटली इनर्ट एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकते थे, लेकिन उन्होंने इनर्ट एनवायरनमेंट नहीं क्रिएट किया। उन्होंने इनर्ट एनवायरनमेंट की जगह near to inert environment create किया। नियर टू इनर्ट ही क्यों, इस चीज को अभी मैं आपको जस्टिफाई करने की कोशिश करूंगा। इसके अलावा उन्होंने एक और एनवायरनमेंट तैयार किया, एनवायरनमेंट के सपोर्ट में एक और चीज रखी, हाई वोल्टेज की बैटरी लगाई। हाई वोल्टेज की बैटरी कितनी, 10,000 से लेकर 20,000 तक के रेंज की। इतनी हाई वोल्टेज, आपको पता है कमरे पे जो ये इलेक्ट्रिसिटी जो आपके कमरे में जो पास कर रही है वो 220 230 तक वोल्टेज पर काम चल जाता है। सोचिए उसने 200 के आसपास के वोल्टेज पर हमारे वहां इलेक्ट्रिसिटी पास करती है, जबकि उस साइंटिस्ट ने जिसने एक्सपेरिमेंट किया उसने हाई टेंशन की बैटरी का इस्तेमाल किया। उसने 10,000 से 20,000 वोल्ट तक का बैटरी उसने इस्तेमाल किया। इतना बैटरी, इतने हाई टेंशन की बैटरी इस्तेमाल करने की जरूरत क्या थी? जरूरत थी एक्चुअल में क्या था, आपको पता है ना, मैंने आपको बताया गैस में क्या करना पड़ता है, एक ही Electron को चल करके दूसरे छोर तक जाना होता है। जबकि सॉलिड में क्या होता है, सॉलिड में क्या मैंने आपको बताया कि वो ओलंपिक के मशाल के जैसा था, एक जगह से Electron एक दूसरे के कॉम्बिनेशन से पहुंच जाता है, वो ओलंपिक वाला वहां पर ओलंपिक के मशाल जैसा कहानी होता है। लिक्विड की कहानी अलग होती है। यहां पर क्या था, एक ही Electron को चलना था और उसे पूरा का पूरा डिस्चार्ज ट्यूब को पास करते हुए लास्ट तक पहुंचना था, अंत तक जाना था। तो इसलिए बीच में इतना ज्यादा अट्रैक्शन तैयार हो कि वो आसानी से पहुंच सके, इसलिए उसने हाई टेंशन की बैटरी लिया। एक बात ध्यान से समझिएगा, वोल्टेज क्या होता है, वोल्टेज, पोटेंशियल डिफरेंस, ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए। वोल्टेज या पोटेंशियल डिफरेंसेस जो होते हैं लगभग पैरेलल टर्म्स हैं, और इसमें क्या होता है कि वोल्टेज जो आप या पोटेंशियल डिफरेंस जो आप यहां पर डेवलप कर रहे हैं उसका मतलब ये होता है कि एक का लेवल हाई कर दीजिए और दूसरे का लेवल कम कर दीजिए। जैसे यहां नेगेटिव प्लेट पर आपने क्या किया, इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा कर दिया, इतना ज्यादा कर दिया और दूसरे पर इतना ज्यादा कम कर दिया कि जो ही Electron यहां से मौका पाए तुरंत भाग करके यहां पर आ जाएं। मेरी बात समझ पा रहे हैं? कोशिश यह किया गया Electron जो ही मौका पाए यहां से तुरंत भागे और यहां पर जाकर के पहुंच जाए, इसीलिए इतना हाई वोल्टेज, जितना ही ज्यादा और कम वोल्टेज रहेगा तो इतना लेवल का डिफरेंस रहेगा। मेरी बात समझ रहे हैं? ज्यादा वोल्टेज रहा और डिफरेंस, और ज्यादा रहा और ज्यादा डिफरेंस, और ज्यादा रहा और ज्यादा डिफरेंस। तो इसलिए इतना हाई वोल्टेज वहां पर अप्लाई किया कि जो भी इलेक्ट्रॉन्स हो तुरंत वहां पर उस अट्रैक्शन से दूसरी जगह तक पहुंच सके। जो पॉजिटिव प्लेट है जहां इलेक्ट्रॉन्स की नहीं प्रेजेंस है, कम प्रेजेंस है, वहां तक वो अट्रैक्शन पा सके। तो इस तरीके से उन्होंने हाई वोल्टेज की एनवायरनमेंट वहां पर उन्होंने बैटरी कनेक्ट किया। अब यहां पर एक जो सवाल था आपके दिमाग में कि उन्होंने इनर्ट क्यों नहीं किया, उन्होंने नियर टू इनर्ट क्यों किया, इस बात का आंसर अब मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। एक्चुअल में क्या होता है, यहां पर जो एनवायरनमेंट उन्होंने बनाने की कोशिश किया था वो कुछ इस तरीके का था कि आप एक प्लेट से जो Electron रिलीज कर रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया ना कि ये कहानी जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ये कहानी बहुत सारी चीजों को लेकर के उस समय साइंटिस्ट को नहीं पता था, आज के डेट में आपको पता है, इसलिए ज्यादा टाइम ना किल हो, आपको एग्जैक्ट बात पता चल जाए वो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। मैंने आपको बताया कि इस प्लेट से, मान लीजिए ये हमारी नेगेटिव प्लेट, इस नेगेटिव प्लेट से Electron रिलीज किए गए, यहां पर Electron क्या हुआ, यहां पर Electron इस नेगेटिव प्लेट पर ज्यादा है, दूसरी जगह पर Electron दूसरे प्लेट पर कम है। अब हुआ क्या, यहां से जब Electron निकलने की कोशिश करता है, क्या करता है, यहां से मान लीजिए Electron निकला, Electron आगे बढ़ा। अब जब हमने गैसेस को रेयर कर दिया है, जाहिर सी बात है इसको एक फ्री एनवायरनमेंट मिल गया है, आगे एटम से टकराने से पहले इसको एक खाली जगह मिल जाता है जहां पर यह चल करके जाएगा, बीच में कोई एटम उससे टकराएगा, एटम से इसको कहीं टक्कर मिलेगी नहीं। लेकिन थोड़ी दूरी पर जाने के बाद अगर रेयर एनवायरनमेंट है तो किसी न किसी एटम से टकराएगा ही। तो मान लीजिए ये एटम का न्यूक्लियस है, एटम को बड़ा करके मैं दिखा रहा हूं और ये उसके बाहर घूम रहे इलेक्ट्रॉन्स होंगे। मानते हैं नहीं मानते हैं आप कि इस तरीके से जब रेयर एनवायरनमेंट हो जाएगा तो जो इलेक्ट्रॉन्स है वो जब आगे बढ़ेगा तो थोड़ी दूरी के बाद उसका यहां पर इलेक्ट्रॉन्स ये एक एटम से टक्कर होगा, तो जो आपकी प्लेट से निकला हुआ Electron था, जो प्लेट से निकला हुआ Electron था वो एक फ्री स्पेस पाता, उस फ्री स्पेस में आगे बढ़ता है और बीच के रास्ते में किसी एटम से, गैसियस एटम से टकराएगा। और टकराने के बाद ये होता क्या है, ये अपने तो आगे बढ़ जाएगा। मान लीजिए ये यहां से निकला, अपने तो आगे निकल गया, ये अपने तो आगे निकल गया, ये Electron अपने तो आगे बढ़ गया, लेकिन जिस एटम से टक्कर किया इसने, जिस एटम को इसने टक्कर किया, वो उस एटम का पूरा का पूरा एनवायरनमेंट बदल जाता है और इसके कारण इसके इलेक्ट्रॉन्स आयोनाइज होकर के बाहर निकल जाते हैं। मेरी बात समझ रहे हैं? तो आप जानते हैं आयोनाइजेशन में क्या होता है, बाहर इलेक्ट्रॉन्स निकलता है। तो आप समझ सकते हैं ना, पीछे से कोई आया, पीछे से कोई Electron आ रहा था, उसने बीच के रास्ते में जो गैसियस एटम से टक्कर मारा, उसके कारण अपने तो आगे निकल गया और जो एटम था उसका भी Electron इजेक्ट होकर के बाहर निकल गया। यानी खुद आया एक, टक्कर के बाद दो तीन और इलेक्ट्रॉन्स निकल गए। यही वजह था कि उस समय साइंटिस्ट ने पूरी तरीके से इनर्ट एनवायरनमेंट नहीं रखा। क्यों? क्योंकि एक का सोर्स दे रहे थे तो हो सकता है उस समय दो तीन और Electron बीच रास्ते में मिल जाए, तो इसलिए उसने किया। आप आगे चल करके फिजिक्स में पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे आप फिजिक्स में एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, फिजिक्स में एक फार्मूला पढ़ेंगे, kinetic energy gained by an electron. ये आप ट्वेल्थ में पढ़ेंगे, कई जगहों पर आप गैसियस एटम के कॉन्सेप्ट में आप पढ़ेंगे। पूरी की पूरी पता है, जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो यहां पर फिजिक्स और केमिस्ट्री की बात नहीं कर रहा हूं, कॉन्सेप्ट की बात कर रहा हूं। और होता क्या है, जो मैंने आपको बताया ना कि यहां जो वोल्टेज डेवलप किया गया था, जो वोल्टेज डेवलप किया गया है, तो होता क्या है कि ये जो वोल्टेज अप्लाई किया जाता है ना, उसके कारण क्या होगा कि यहां पर जब ये Electron चल रहे होते हैं तो Electron का अपना चार्ज, बात समझें आप, Electron का अपना चार्ज और ये जो वोल्टेज है इसके मल्टीप्लीकेशन से E इंटू we से काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू पता की जा सकती है। मेरी बुक है, अगर आप चाहेंगे तो मैं उस बुक का पीडीएफ आपको अवेलेबल कराने की कोशिश करूंगा। उस बुक में मैंने इस चीज को समझाने की कोशिश किया है किस तरीके से ये इलेक्ट्रॉन्स का ये मॉडल आगे चल करके उस समय साइंटिस्ट के सामने आया होगा। तो होता क्या है, काइनेटिक एनर्जी जो गेन की जाती है किसी भी यहां से इजेक्ट होने वाले इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा जो काइनेटिक एनर्जी गेन की जाती है वो कितनी होती है, E इंटू वी के बराबर होती है। ये बात आपके दिमाग में आ गया। वी क्या है, वोल्टेज। और आप जानते हैं जितना ही ज्यादा आप वोल्टेज, पोटेंशियल डिफरेंस आप डेवलप करेंगे, उतना ही ज्यादा काइनेटिक एनर्जी से Electron आगे बढ़ेगा। तो हुआ क्या, यहां पर ये जो इलेक्ट्रॉन्स जो बढ़े, इनके पास काइनेटिक एनर्जी कितनी थी, E इंटू वी थी। जितना ही ज्यादा वोल्टेज उतना ही ज्यादा काइनेटिक एनर्जी। इस काइनेटिक एनर्जी की वजह से जब ये आगे बढ़ रहे थे तो आगे बढ़ने के दौरान जब ये टक्कर मारते हैं इस एटम को, तो अपने तो आगे बढ़ गए ये इलेक्ट्रॉन्स और इस एटम के इलेक्ट्रॉन्स को भी आयनाइज करके बाहर कर दिए, एक से ज्यादा Electron निकल गए। तो इस तरीके से क्या हुआ, इस तरीके से पहली बार एक इलेक्ट्रॉन्स का बीम निकला और वो बीम निकलते हुए आगे बढ़ा, पॉजिटिव प्लेट तक पहुंचा। इस चीज को कैसे ऑब्जर्व किया उस समय साइंटिस्ट ने, उस चीज को अब मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो हुआ क्या, डिस्चार्ज ट्यूब में के एक्सपेरिमेंट के दौरान जिस साइंटिस्ट ने काम किया उन्होंने कहा कि मुझे Vacuum pressure means vacuum pump की मदद से जब लो प्रेशर उन्होंने अप्लाई कर दिया 10 to the power minus two M M H G के आसपास, हाई वोल्टेज उन्होंने अप्लाई कर दिया कितना, 10,000 से लेकर के 20,000 के आसपास, 10K से लेकर 20K तक के वोल्ट तक, समझ रहे ना। जब इतना हाई वोल्टेज जब उन्होंने अप्लाई किया तो उन्होंने ऑब्जर्व किया कि यहां पर जो कैथोड की प्लेट है उनके अकॉर्डिंग उनको ऐसा लगा कि कैथोड की प्लेट से कुछ रेज निकली हैं जो एनोड की प्लेट की ओर चली हैं, और उन्होंने ऑब्जर्व किया कि यहां से कुछ इनविजिबल रेज चली हैं, ये इनविजिबल रेज आगे बढ़ते हुए चली गई और इन्होंने पॉजिटिव प्लेट के पीछे, मैंने आपको बताया ना, पॉजिटिव प्लेट के पीछे चमक पैदा किया। इस तरीके का उस साइंटिस्ट को आइडिया लगा और इस तरीके से जो शुरुआती साइंटिस्ट थे, क्रुक्स थे, थॉम्सन थे और भी बहुत सारे साइंटिस्ट थे, उन लोगों ने ये ऑब्जर्व किया कि इसने पॉजिटिव प्लेट के पीछे रे चमक पैदा किया। यहां पर मैं आपको बताऊं, साइंस या जिंदगी हमेशा गलतियों से सीखने का प्रोसेस है। उस समय जो Cathode Rays नाम रखा था वो नाम पार्शियली सही था और जो Cathode Rays रेज जो टर्म था वो टोटली गलत था। जैसे जैसे हम साइंस में आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे ये सारी चीजें समझ में आई। जैसे जैसे दुनिया में सारी चीजें क्लियर होती गई, पता चला अरे पिछले ने तो नाम ही गलत रख दिया था। जैसे आप खुद सोचिए, Cathode Rays इसलिए नाम रखा, ये सोच करके रखा गया कि कैथोड की प्लेट से कुछ रेज निकल रही, इनविजिबल रेज निकल रही हैं जो एनोड की प्लेट की ओर जा रही हैं और एनोड प्लेट के पीछे चमक पैदा कर रही हैं। कैथोड की प्लेट को सोर्स मान करके कैथोड रे नाम रख दिया। क्या वो रे कैथोड की प्लेट से निकला था? ठीक है, उस रे का एक सोर्स, Electron का सोर्स कैथोड की प्लेट पे था, लेकिन दूसरा सोर्स और भी था ना, गैसियस एटम से वो टकरा करके भी निकले हुए इलेक्ट्रॉन्स थे। याद है ना, अभी मैंने आपको बताया गैसियस एटम से टकरा करके भी इलेक्ट्रॉन्स निकले थे। इसलिए कैथोड रे के सोर्स दो थे, एक तो कैथोड की प्लेट और दूसरा बीच के रास्ते में टकराने से निकला हुआ Electron. यही वजह था कि साइंटिस्ट, जिस साइंटिस्ट ने वो सेटअप बनाया कैथोड रे के डिस्चार्ज ट्यूब का जो एक्सपेरिमेंट उसने किया, उसने बहुत बढ़िया काम किया था। उसने गैस को पूरा का पूरा निकाला नहीं, उसने रेयर किया था, लगभग इनर्ट किया था, लेकिन पूरा इनर्ट नहीं किया, क्योंकि बीच के आयनाइजेशन से भी Electron निकले थे। एक बात और भी मैं आपको बता दूं, साइंस इतना शानदार है, इतना शानदार है, इतना शानदार है, पूछिए नहीं। यही डिस्चार्ज ट्यूब का एक्सपेरिमेंट पता है आगे चल करके जब मॉडिफाई किया गया तो पॉजिटिव रेज की खोज हुई। पॉजिटिव रेज प्रोटॉन के बारे में बताता है। यही जो एक्सपेरिमेंट अभी हम कर रहे हैं, इसी एक्सपेरिमेंट को आगे बढ़ा करके फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट्स के बारे में पता चला। यही डिस्चार्ज ट्यूब रहेगा, उसको थोड़ा हम मॉडिफाई करेंगे, समय के हिसाब से मॉडिफाई करते गए और नए नए नई नई चीजें दुनिया को पता चली। इसी तरीके से एक्सरे की डिस्कवरी इसी डिस्चार्ज ट्यूब की वजह से पॉसिबल हो सकी थी। होता क्या है ना, जब एक बार बहुत मेहनत कर दी जाती है, डिस्चार्ज ट्यूब का जो जिसने एक्सपेरिमेंट किया बहुत मेहनत से हुआ था, लेकिन जब एक बार मेहनत हो गई तो उसके बाद वहां पर उस एक्सपेरिमेंट का फायदा यह हुआ कि वो धीरे धीरे करके आगे कई सारी चीजें पता चली, प्रोटॉन के बारे में पता चला, न्यूट्रॉन की डिस्कवरी भी इसी डिवाइस को मॉडिफाई करके हुई, एक्सरे की डिस्कवरी इसी डिवाइस को मॉडिफाई करके हुई। इसी तरीके से फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का जो एक्सपेरिमेंट हुआ था, जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पूरी की पूरी दुनिया बदल दी, पूरा का पूरा साइंस को समझने का नजरिया बदल दी थी। आइंस्टीन ने जो दुनिया को बहुत बड़ी बात दी, वो बात इसलिए संभव हो सकी थी क्योंकि वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट इसी डिस्चार्ज ट्यूब को मॉडिफाई करके हुआ था। कैसे हुआ था आगे चल करके हम बात करेंगे। अभी आपको क्या पता चला? अभी सिर्फ कैथोड रे के बारे में पता चला, कैथोड रेज और वहां पर उसके नाम में क्या छुपा हुआ था और क्या क्या बातें थी। तो उस समय कैथोड रे Electron का सोर्स है, Electron का वो सोर्स है, ये बात उस समय साइंटिस्ट को पता नहीं था। कैसे पता चला उस चीज को मैं धीरे धीरे एस्टेब्लिश करूंगा। आज के डेट में आप क्या जानते हैं? आज के डेट में आप सब कुछ जानते हैं। आपको पता है कैथोड रे जो नाम रखा गया था वो पार्शियली सही है, पूरी तरह सही नहीं है। कैथोड रे का सोर्स दो थे, कौन कौन से? एक प्लेट का Electron था, दूसरा आयोनाइजेशन से निकलने वाला Electron था, है ना। आयोनाइजेशन से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स, दो दो सोर्स उसके थे। पहली बात आप आज के डेट में जानते हैं, लेकिन उस समय नहीं पता था। उस समय सिर्फ इतना पता था कि कोई रे है। इसके अलावा बाद में चलकर के धीरे धीरे पता चला कि ये रे नहीं है, ये रे नहीं है, ये पार्टिकल्स के पार्टिकल्स की बीम है। अब आप यहां पर सोचेंगे कि ये रे नहीं है तो रे को लेकर के कंफ्यूज कैसे हुए, वो चीज हम सेकंड पार्ट में बात करेंगे। यहां जितनी भी बात मैं आपको बता रहा हूं ना, ये भले ही आपको बोरिंग लग सकता है, लेकिन अगर आप इसको समझ गए, पूरी की पूरी फिजिक्स, पूरी की पूरी केमिस्ट्री आपको समझने में मदद आ जाएगी। ये रे का जो कॉन्सेप्ट है ये आप पढ़ेंगे रे ऑप्टिक्स, वेव ऑप्टिक्स में, वहां पर आपको पता चलेगा कि जो उस समय गलतियां हुई थी वो कैसे हमें आज के डेट में उसको कैसे हम सुधार करके पढ़ते हैं, कैसे उसको देखते हैं। तो कैथोड रे नाम बाद में चलकर समझ में आया कि रे नहीं है बल्कि पार्टिकल्स का एक कलेक्शन है, पार्टिकल्स की बीम है, बीम ऑफ पार्टिकल्स है, ये बात पता चला। फिर ये पता चला कि वो निगेटिवली चार्ज पार्टिकल है। वो क्या है? निगेटिवली चार्ज पार्टिकल है। उस चार्ज पार्टिकल का जो नेचर था वो पता चल गया। इतना ही नहीं, बा, बाद में चलकर के पता चला कि वो निगेटिवली चार्ज्ड है और वो भी पार्टिकल है। तो आप जानते हैं ना, ये भी तो पता करना पड़ेगा ना कि उस निगेटिवली चार्ज पार्टिकल का चार्ज कितना है। बात समझें, उस निगेटिवली चार्ज पार्टिकल का चार्ज कितना है और मास कितना है। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी हमने दो शब्द कहे यहां पर। हमने कहा चार्ज्ड है, चार्ज है तो उसकी चार्ज बताइए, अगर वो पार्टिकल है तो उसका मास बताइए। और आपको मैं बता दूं, ये दोनों ही एक्सपेरिमेंट बहुत मुश्किल से हुआ। कैसे पता चला? कैसे पता चला होगा कि ये चार्ज पार्टिकल है और उसके भीतर मास कितना है, चार्ज कितना है? उससे पहले ये पार्टिकल है यही स्टैब्लिश करना बहुत मुश्किल था।
यह बात स्टैब्लिश कर पाना कि ये पार्टिकल है, यही बहुत बड़ी मुश्किल की बात थी। इसलिए उस समय डिस्चार्ज ट्यूब के भीतर ही कई सारे और एक्सपेरिमेंट किए गए थे। आपने किताबों में पढ़ा भी होगा ना कि कैथोड रे के सोर्स के सामने क्या रखा गया था, एक पैडल रख दिया गया। पैडल, पैडल घूमने लगता है। क्यों घूमता है? क्योंकि एक मोमेंटम के साथ पार्टिकल बढ़ रहा है। पता ना, पार्टिकल के पास ही मोमेंटम हो सकता है। M इंटू वी फिजिक्स का पॉइंट है। एम इंटू वी, अगर मोमेंटम होगा तभी कैथोड रे के सोर्स के आगे अगर पैडल रख देंगे तो पैडल घूमने लगता है। अगर उसके पास एनर्जी है तभी बीच के रास्ते में कोई मेटलिक फाइल रख देंगे तो मेटलिक फाइल गर्म हो जाती टकराने की वजह से। इस तरीके से पता चला कैथोड रे को रे नहीं है, यह बात पहले साबित करना पड़ा। कैथोड रे रे नहीं है, यह बात कैसे साबित होती है? यह बात इस बात से साबित होती है कि बीच के रास्ते में मेटलिक फाइल रखा गया, मेटलिक फाइल गर्म हो गई, बीच में पहिया रखा गया, घूमने लगा, बीच में वहां पर चार्ज प्लेट लगाई गई, वो घूमने लगा, पॉजिटिव प्लेट की ओर अट्रैक्ट होने लगा, बीच में मैग्नेट रखा गया तो मैग्नेटिक फील्ड में अट्रैक्ट होने लगा। इससे ये धीरे धीरे चल करके पता चले पार्टिकल है, निगेटिवली चार्ज्ड है। दो चीजें एस्टेब्लिश हो गई। पार्टिकल का मास और पार्टिकल का चार्ज कितना होगा, इसके लिए ई बाई एम रेशियो का स्पेसिफिक चार्ज का एक्सपेरिमेंट किया गया। तब जाकर के धीरे धीरे इसके बारे में आइडिया लगा। कितना बड़ा काम किया होगा उस साइंटिस्ट लोगों ने उस एनवायरनमेंट को देखने के लिए। आपको मन की आंखों से देखना होगा, मन की आंखों से सोचना होगा, तभी आप इन सारी चीजों के बारे में देख पाएंगे। तो यहां पर जो हमारा मकसद था इस बात को एस्टैब्लिश करने का, कैसे उस समय ये एक्सपेरिमेंट हुए थे। तो आप देखें यहां पर ये बात जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स के डिस्कवरी का था, इसमें सबसे पहले माइकल फैराडे ने, जो मैंने आपको बताया ना कि ये जो माइकल फैराडे का 1830 का जो एक्सपेरिमेंट लगभग आज से 200 साल पहले की बात बताई गई, वो इलेक्ट्रोलाइट्स के भीतर से होकर के इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्शन की बात कर रहे हैं। यानी जो इस पैराग्राफ में बात कही गई है वो लिक्विड से होकर के कैसे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करती है, उस बात को स्टैब्लिश करने की कोशिश की गई है। और उसके बाद जब फैराडे का वो एक्सपेरिमेंट, ये जो आपको इलेक्ट्रोलाइटिक वेसल्स में इलेक्ट्रोड्स डाल करके जो इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्शन का जो एक्सपेरिमेंट था, इस एक्सपेरिमेंट के बाद गैसेस से कैसे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकती है उसकी बात हुई। और यहां पर देखिए इसके लिए किया क्या गया, मिड 1850s यानी आज के लगभग 150 साल के आसपास हो गए, बहुत समय पहले, मीन्स बहुत ज्यादा नहीं हुआ, करीब डेढ़ सौ, एक सौ सत्तर साल पहले, 170 इयर्स पहले क्या हुआ, Cathode Rays Discharge Tube के बारे में बताया गया। और ये Cathode Rays Discharge Tube के बारे में मैंने आपको बताया है, ये इतना बेहतर डिवाइस बनाया गया कि इससे कई सारी चीजें पता चली। धीरे धीरे करके आपको सब कुछ पता चलेगा। मॉडर्न फिजिक्स, केमिस्ट्री का लिंक, केमिस्ट्री का पूरा फंडामेंटल्स यहीं से हम आपको क्लियर कर देंगे। तो यहां पर देखिए Cathode Rays Discharge Tube, ये सारी चीजें यहां पर होती हैं। और धीरे धीरे करके उन्होंने क्या किया, करंट का फ्लो कैसे हो सकता है, और करंट का जब फ्लो होता है तो कुछ रेज के बारे में पता चलता है जिसका नाम क्या रखा गया, Cathode Rays रखा गया। बाद में चल करके पता चला वो रेज नहीं है बल्कि पार्टिकल्स हैं।
उन पार्टिकल्स के बारे में जब पता चल जाता है तो यहां पर देखिए उन्होंने देखा कि ये पीछे जो चमक पैदा करती हैं ये रेज नहीं हैं बल्कि पार्टिकल्स हैं जो स्ट्राइक करती हैं, पीछे फ्लोरेसेंट जो कोटिंग होती है उस पर चमक पैदा करती हैं। बाद में चल करके और जब ये एक्सपेरिमेंट आगे बढ़ता है तो ये बात पता चलती है कि ये Cathode Rays कैथोड से स्टार्ट होते हुए एनोड की ओर बढ़ी थी, बीच के रास्ते में पार्टिकल से टकराती हैं। ये पार्टिकल्स खुद विजिबल नहीं थी लेकिन टकराने के बाद चमक पैदा करती हैं। और ये इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड के एब्सेंस में तो इनके चार्ज के बारे में नहीं पता चलता, लेकिन अगर इलेक्ट्रिक या मैग्नेटिक फील्ड लगाया जाएगा तो इनके चार्ज्ड पार्टिकल होने के बारे में आप अंदाजा लगा सकते हैं। इसी तरीके से इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड में ये बिल्कुल अपना बिहेवियर दर्शाती हैं और उन्हीं बिहेवियर को देख करके लास्ट में चल करके थॉम्सन ने इस पार्टिकल को क्या कहा, Electrons कहा। Electrons के बारे में दुनिया को इस तरीके से पता चला। और ये सारी चीजें आगे चल करके और भी पता चलती हैं कि जो Cathode Rays की जो पार्टिकल्स थी वो देखिए, जो फिफ्थ पॉइंट सबसे लास्ट पॉइंट है उसमें एनसीईआरटी ने लिखा है the characteristics of cathode rays electrons does not do not depend upon क्या प्लेट कौन सा बनाया गया या गैस कौन सी है। तो यहां पर देखिए, यहां पर जो लिखा गया है सबसे अगले पेज पर जब आप देखेंगे तो यहां पर कुछ बेसिक बात यहां पर फोकस की गई है। इस चीज को आप देखें, यहां जो सबसे ऊपर लिखा गया ये जो भीतर जो Cathode Rays की जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो इलेक्ट्रोड्स के मटेरियल और कैथोड रे ट्यूब के भीतर भरे हुए गैस के ऊपर डिपेंड नहीं करती हैं। इस बात का मतलब क्या है, इस चीज को एक बार फिर से मैं आपको इमेज ड्रॉ करके समझाने की कोशिश करूंगा। एक्चुअल में इस एक्सपेरिमेंट ने जो थॉम्सन और उनके साथियों क्रुक्स थे, चैडविक थे, कई सारे साइंटिस्ट थे उस समय जो काम कर रहे थे, उन लोगों का ये एक्सपेरिमेंट आगे चल करके Electrons को मैटर का फंडामेंटल पार्टिकल स्टैब्लिश करने में मदद किया। और एक बात ध्यान से समझ लीजिए, किसी भी पार्टिकल को फंडामेंटल कहने का मतलब यह है कि वो पार्टिकल हर जगह प्रेजेंट होना चाहिए, हर जगह प्रेजेंट होना चाहिए, हर एटम में प्रेजेंट होना चाहिए। और इस बात को एक्सपेरिमेंटली प्रूव करने की कोशिश की गई। इस बात को देखिए बिगिनर्स के लिए बहुत जरूरी है सीखना। मैं यहां पर देखिए डिस्चार्ज ट्यूब बनाने की यहां पर कोशिश कर रहा हूं और मैं उसी के द्वारा आपको दिखाऊंगा कि जो शुरुआती दौर में डिस्चार्ज ट्यूब बनाए गए थे उन डिस्चार्ज ट्यूब में अलग-अलग गैसेस लिए गए, अलग-अलग प्लेट्स बनाई गई। मान लीजिए यहां पर मैं पहले येलो कलर से दिखा रहा हूं, यानी मैंने प्लेट ले लिया किसी टाइप का, यहां गैस भी मैंने किसी एक टाइप का भर दिया, बात समझ रहे? फिर दूसरी बार क्या किया मैंने, दूसरी बार मैंने प्लेट चेंज कर दी। मान लीजिए मैंने डिस्चार्ज ट्यूब के लिए जो गैस लिया वो दूसरा लिया और यहां पर प्लेट भी मैंने बदल दिया, कैथोड की प्लेट मैंने चेंज कर दी, है ना। भीतर गैस भी अलग भरा है मैंने, भीतर मैंने गैस भी अलग भरा है। तीसरे एक्सपेरिमेंट में मैंने क्या किया, मैंने तीसरी गैस ली, यहां पर तीसरे एक्सपेरिमेंट में मैंने क्या किया, डिवाइस में तीसरी गैस भरी और यहां पर कैथोड की प्लेट को भी मैंने चेंज कर दिया। तो आप यहां पर देखें एक्सपेरिमेंट के दौरान ये एक्सपेरिमेंट ए है, ये एक्सपेरिमेंट बी है और ये एक्सपेरिमेंट सी है। अब आप समझने की कोशिश करिए, यहां पर तीनों जगहों पर अलग-अलग तरीके के गैसेस हमने इस्तेमाल किए हैं, अलग-अलग तरीके के कैथोड के प्लेट का इस्तेमाल किया है। अब आज के नॉलेज के अकॉर्डिंग आप खुद से बताने की कोशिश करिए, ये जो कैथोड की प्लेट से, कैथोड की प्लेट से अगर निकलेगा नेगेटिव पार्टिकल तो कौन सा निकलेगा? सिंपल सी बात है, Electron निकलेगा। अगर कैथोड की प्लेट से Electron निकलेगा तो किसी भी एटम से टकराएगा तो बाहर के एनवायरनमेंट में कौन रहता है? बाहर के एनवायरनमेंट में, बाहर के शेल के भीतर कौन घूम रहा होता है? बाहर के शेल में घूम रहा होता है इलेक्ट्रॉन्स, तो Electron से निकलेगा। तो आप देखिए ना, यहां पर मान लीजिए इससे निकला Electron, यहां से निकला Electron, बीच में टक्कर मारा तो उससे भी निकला Electron, तो एक्सपेरिमेंट वन में भी Electron ही निकला। इसी तरीके से एक्सपेरिमेंट टू की अगर आप बात कर रहे हैं तो मान लीजिए यहां से निकला होगा Electron, क्योंकि प्लेट से निकलेगा जब भी निगेटिव पार्टिकल तो Electron ही निकलेगा। बीच में टक्कर मारा तो भी क्या निकला, Electron ही निकला। गैस के आयोनाइजेशन से निकलने वाला पार्टिकल्स भी Electrons ही था। तीसरे एक्सपेरिमेंट में देख लीजिए, तीसरे एक्सपेरिमेंट में भी प्लेट से निकला होगा इलेक्ट्रॉन्स और बीच के पार्टिकल्स गैसियस एटम से जब टकराएगा, उसको आयनाइज करेगा तो भी क्या निकलेगा, Electron ही निकलेगा। यही वजह था कि उस साइंटिस्ट ने अपनी बात जब रखा तो उन्होंने कहा कि जो भी यहां पर एक्सपेरिमेंट में गैस चेंज करने से, प्लेट चेंज करने से पार्टिकल्स जो कैथोड रे की जो फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक्स थी उस पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। उस बात को आज के डेट में आप जस्टिफाई कर सकते हैं। आप जानते भी हैं कि आज के डेट में ये सारी चीजें इस बात को समझ ही जा सकती हैं कि वहां पर हर बार Electron ही निकल रहे थे, उस समय नहीं पता था, इसलिए उस साइंटिस्ट ने बार बार एक्सपेरिमेंट किया और इस बात को स्टैब्लिश करने की कोशिश किया जो आज हम जानते हैं। उस बात को उस समय स्टैब्लिश किया गया कि मैटर के भीतर जो Cathode Rays के पार्टिकल्स थे हर कंडीशन में एक जैसे निकले थे, और इसी वजह से Cathode Rays की जो पार्टिकल्स थे उनको मैटर का फंडामेंटल पार्टिकल्स Electron कहा गया। इसके बाद उस समय कुछ चुनौतियां थीं। चुनौतियां क्या थीं? जब ये बात स्टैब्लिश हो गया था, मैंने आपको बताया था ना कि इन पार्टिकल्स, Cathode Rays के पार्टिकल्स के बीच में पैडल रख दिया गया तो पता चला कि ये पैडल को घुमा देते हैं। ये बात पता है ना, पैडल को घुमा देते हैं। इससे पता चला कि इसके भीतर मोमेंटम है, m इंटू we है। ये इसका पार्टिकल नेचर बता रहा था कि ये पार्टिकल होगा तभी इसके पास मास है। इसी तरीके से इसके भीतर ये जब अपने रास्ते से गुजर रहे थे तो इनके बीच रास्ते में अगर पॉजिटिव प्लेट लगा दिया जाता था, पॉजिटिव प्लेट लगा दिया जाता था तो ये टर्न हो जाते थे। इससे ये पता चला कि ये निगेटिवली चार्ज पार्टिकल है, निगेटिवली चार्ज पार्टिकल है। इसी तरीके से इसके रास्ते में बीच के रास्ते में अगर कोई मेटलिक फाइल रख दी जाती थी तो ये उस मेटलिक फाइल को गर्म कर देते थे। इससे भी ये बात पता चला कि ये क्या हैं, ये पार्टिकल्स के बने हुए हैं जिनके पास एनर्जी है। तो ये पार्टिकल्स के बने हुए हैं जिनके पास एनर्जी है, इनके टकराने से यहाँ पर हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस हो रहा है। ये सारी चीज़ें समझ में आ गई। मैंने आपको बताया था ना, जब ये पता चल गया कि ये निगेटिवली चार्ज्ड है और पार्टिकल है, तो अब अगला सवाल क्या था? अगला सवाल ये था, देखिए यहाँ पर अगला सवाल वही था जो मैंने अभी आपको बताया है। अगला सवाल ये था कि इस पार्टिकल का चार्ज कितना होगा और इस पार्टिकल का मास कितना होगा। इस बात को इस्टेब्लिश करने के लिए इतना आसान नहीं था, इसीलिए शुरुआती दौर में चार्ज का इंडिविजुअल वैल्यू नहीं पता चल पाया, शुरुआती दौर में मास का इंडिविजुअल वैल्यू नहीं पता चल पाया। क्यों? क्योंकि Electrons जो होते हैं वो Electrons जो होते हैं इतने छोटे होते हैं, इतने नेग्लिजिबल मास के होते हैं कि उनके मास के बारे में, उनके चार्ज के बारे में इंडिविजुअल वैल्यू पता कर पाना मुश्किल था। इसलिए जिस साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंट किया उसने चार्ज और मास की अलग अलग वैल्यू नहीं पहले पता कर पाए। उन्होंने पहले जो पता किया था, आप यहां पर देखिए 2.1.2 में आप देखेंगे charge to mass ratio of electrons के बारे में पता चला। शुरुआती दौर में चार्ज और मास की इंडिविजुअल वैल्यू नहीं पता चल पाई थी। क्या पता चला था? चार्ज और मास के रेशियो के बारे में पता चला। यानी जिसने पहली बार पता किया था उसने इंडिविजुअल वैल्यू नहीं पता किया, उसने ई बाई एम रेशियो पता किया। क्यों? क्योंकि Electron बहुत बहुत नेग्लिजिबल मास के होते हैं, उसका मास तौल पाना, उसके मास को मेजर कर पाना इतना आसान नहीं होता है। इसीलिए चार्ज मास का रेशियो पता चला। लेकिन फिर भी साइंटिस्ट हार नहीं माने। बाद में चल करके एक एक्सपेरिमेंट होता है, oil drop experiment. Oil drop experiment से Electron के चार्ज के बारे में पता चलता है। Electron के चार्ज को जब एस्टेब्लिश कर दिया जाता है, Electron के चार्ज की वैल्यू जब पता चल जाती है, तो फिर Electrons का मास पता चल जाता है। तो बिगनर्स के लिए बहुत अच्छी बात है कि धीरे धीरे करके पता चला। कैसे? पहले ये पता चला पार्टिकल है, फिर पता चला चार्ज पार्टिकल है, फिर ये हुआ चार्ज और मास का रेशियो पता चला, फिर चार्ज अलग से पता चला, जब चार्ज अलग से पता चला तो फिर मास अलग से पता चल गया। तो ये ई बाई एम का रेशियो कैसे पता चला होगा, इसको हम आपके साथ अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे।